में पिछले एक हफ्ते से चल रहा Gujjar आंदोलन खत्म हो गया है। राज्य सरकार और Gujjar नेताओं में आरक्षण को लेकर सहमति बन गई है। राज्य सरकार गुर्जरों को राज्य में नया विधेयक बनाकर पांच फीसदी आरक्षण देने पर राजी हो गई है। आंदोलन खत्म होने के बाद आज से दिल्ली मुंबई रेल मार्ग और Jaipur आगरा राष्ट्रीय राजमार्ग पर यातायात फिर से शुरू हो जाएगा। अब आपको बताते हैं कि सरकार और गुर्जरों के बीच बात कैसे बनी। दरअसल दोनों पक्षों में आठ बिंदुओं पर समझौता हुआ। गुर्जरों को पांच फीसदी आरक्षण देने के लिए अलग से विधेयक लाया जाएगा। इस विधेयक को आगामी विधानसभा सत्र में पेश किया जाएगा। क्योंकि आरक्षण पचास फीसदी से ऊपर होगा, इसलिए विधेयक पारित होने के बाद केंद्र सरकार के पास भेजा जाएगा। केंद्र से विधेयक को नौवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए कहा जाएगा। कई पहलुओं पर विचार करने और सहमति होने के बाद एक समिति बनेगी। आरक्षण के दौरान Gujjar नेताओं पर दर्ज हुए मुकदमे सरकार वापस लेगी। आरक्षण का आंदोलन खत्म होने के बाद कर्नल बैंसला के ने प्रदर्शनकारियों से रेलवे ट्रैक खाली करने के लिए कह दिया है। बैंसला से खास बातचीत की हमारे संवाददाता जसवंत सिंह ने।
कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला सरकार से अपनी पांच परसेंट की मांग मनवाने के बाद ट्रैक पर पहुंचे और यहां पर पहुंचकर इन्होंने तमाम समाज के लोगों का धन्यवाद किया है और अभी इस वक्त से ही यहां पर जो ट्रैक खाली करने के आदेश के साथ ही घोषणा कर दी है कि Gujjar आंदोलन समाप्त होता है। कर्नल साहब, सबसे पहले तो आपका जो संघर्ष था लंबा, उसके लिए बधाई।
आप बहुत बहुत धन्यवाद के पात्र हैं और आपके माध्यम से मैं आंदोलन को समाप्त करने की घोषणा करता हूं।
सर, सरकार से वार्ताएं हुई, क्या क्या बात थी, कुछ निकल के सामने?
सारी बातें बहुत खुलकर हुई, जैसे पांच परसेंट का नया विधेयक और नवी सूची, मुख्य बात यही थी। बाकी तो जो देवनारायण बोर्ड की योजनाएं उनके लिए हर महीने कमेटी बैठेगी और समीक्षा की जाएगी। बहुत अच्छा रहा कुल मिला के। धन्यवाद।
तो यह है कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला जो कि सरकार से अपनी मांग मनवाने के बाद में ट्रैक पर पहुंचे और आंदोलन खत्म करने की आप इन्होंने घोषणा कर दी है। सहयोगी मनमोहन सिंह के साथ जसवंत सिंह, India News, पीलूपुरा, बयाना।
तो कर्नल बैंसला की घोषणा के बाद प्रदर्शनकारी अब रेलवे ट्रैक और एन एच इलेवन को खाली कर रहे हैं। राजस्थान के बयाना से संवाददाता जसवंत सिंह की एक और रिपोर्ट देखिए।
आठ दिन से चल रहा Gujjar आंदोलन अब समाप्त हो गया है। कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला ने उसी ट्रैक पर आकर आंदोलन समाप्ति की घोषणा करी है जिस ट्रैक से उन्होंने शुरुआत करी थी। यह पीलूपुरा ट्रैक जो कि आगरा मुंबई रेलवे ट्रैक है, सबसे व्यस्त माने जाने वाला रेलवे ट्रैक है। यहां पर करीब सैकड़ों गाड़ियां यहां से रोज गुजरती है और इसी ट्रैक को जाम करके कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला ने समाज के लोगों के साथ में सरकार पर दबाव बनाया था और अपनी मांग मनवाई। कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला ने यहां पर जो लोग थे उनके सामने बातचीत करी, लोगों को सरकार का प्रपोजल सुनाया, सरकार से जो समझौता हुआ पांच परसेंट अलग से आरक्षण मिलेगा उसकी बात समाज के लोगों से करी और उसके बाद आंदोलन की समाप्ति की घोषणा कर दी।